हेलो फ्रेंड्स, मैं अमृत स्वागत करता हूं आपका NX 12 ट्यूटोरियल में। तो ये हमारा ट्यूटोरियल नंबर टू होगा, सेकंड लेक्चर है ये हमारा। फर्स्ट लेक्चर में हमने कुछ बेसिक चीज़ें देखी थी और कुछ बेसिक चीज़ें बच गई थी जो हम अभी देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। न्यू पर जाकर हम नया पेज ओपन कर लेते हैं मॉडलिंग के लिए, ठीक है। और ये यूनिट्स हम मीजर मिलीमीटर में रखते हैं हम, ठीक है। और मैं फोल्डर डेस्कटॉप में डिफाइन कर देता हूँ, डेस्कटॉप पर मेरा फोल्डर रहेगा, ओके, ठीक है। और मैं ओके कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये ओके करते ही हमारा न्यू मॉडलिंग पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ हमने कल बेसिक चीज़ें कुछ देखी थी, कुछ बेसिक चीज़ें आज हम देखेंगे, ठीक है। NX 12 थोड़ा सा टाइम लेता है ओपन होने में, बड़ा फाइल है, ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगता है। देखिए ये ओपन हो गया, ठीक है। सिंपली मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि कैसे स्टार्ट करना है, स्केच लेना है। I hope आप लोग प्रैक्टिस कर रहे होंगे इस चीज़ की अच्छी से। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका फ्लुएंसी आएगी। और ओके कर देना है, ठीक है। तो मेरा एक्स वाई प्लेन पे स्केचिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो मैंने यहाँ प्रोफाइल से लेकर पॉइंट तक बता दिया था, ठीक है। अब हम इसमें आगे के ऑप्शंस देखते हैं, जैसे कि चैम्फर है, फिलेट है, ट्रिम है और आपका क्विक एक्सटेंड है, ये सब ऑप्शंस देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो चैम्फर देखने के लिए मैं सपोज़ ये टू डी चैम्फर है, ठीक है, ये थ्री डी नहीं है, टू डी चैम्फर है। मैं सपोज इस पॉइंट से एक रेक्टेंगल बना लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए रेक्टेंगल में ये मेरा शार्प कॉर्नर है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ शार्प है, यहाँ शार्प कॉर्नर है, यहाँ शार्प, सभी शार्प कॉर्नर है। बट सपोज मेरे मॉडल में शार्प कॉर्नर नहीं है, यहाँ चैम्फर दिया हुआ है, तो सिंपली हमें चैम्फर पर क्लिक करना है। अब हमें डिफाइन करना पड़ेगा कि चैम्फर कितने एम एम का है, एक एम एम का है, दो एम एम का है, तीन एम एम, जितने एम एम का है वहाँ डिफाइन कर दीजिए। मैं सपोज दो एम एम यहाँ डिफाइन करता हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए चैम्फर में ऑप्शन है symmetric, asymmetric, and third option है angle, offset and angle. Symmetric अगर हम सेलेक्ट करते हैं ना, तो ये एक्स में और वाई में दोनों में इक्वल इक्वल दो एम एम दो एम एम का चैम्फर लग जाएगा, ठीक है। और ये बाय डिफ़ॉल्ट 45 डिग्री ही होता है, ठीक है, जब भी हम सिमेट्रिक चूज करते हैं। अगर सिमेट्रिक में चूज करके सिमेट्रिक में ऑप्शन यहाँ रखता हूँ तो देखिए यहाँ पूछ रहा है सेलेक्ट लाइंस, हमें लाइंस डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक है। मैं लाइन डिफाइन करता हूँ। अब एक लाइन से तो हमारा चैम्फर बनेगा नहीं, क्योंकि हमें एक्स वाई दोनों में डिफाइन करना पड़ेगा। तो मैंने पहली लाइन सेलेक्ट की और दूसरी लाइन। अब इस लाइन पे देखिए ये दिखा रहा है चैम्फर बन रहा है, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। अब कितनी वैल्यू रखनी है, मैं सपोज दो एम एम का या पाँच एम एम का मैं चैम्फर रखता हूँ। तो देखिए यहाँ एक्स और वाई में दोनों में देखिए मैं दिखाता हूँ, ये जो डिस्टेंस दिख रहा है डॉटेड लाइन, ये मेरा जो वाई में डिस्टेंस है पाँच एम एम, और ये जो लाइन दिख रही है ये मेरा एक्स में डिस्टेंस है पाँच एम एम, यानी पाँच एम एम पाँच एम एम का 45 डिग्री के एंगल पर ये चैम्फर लग गया है। ठीक है, अगर मैं असिमेट्रिक रखता हूँ, ठीक है, तो देखिए दोनों में अलग अलग वैल्यू आ रही है, यानी कि एक्स, एक्स में मेरी अलग वैल्यू हो जाएगी, वाई में अलग वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, असिमेट्रिक चैम्फर, सपोज मैं यहाँ फाइव एम यहाँ या फिर मैं यहाँ टेन एम एम कर देता हूँ और यहाँ टेन ट्वेंटी एम एम। ठीक है, मैंने यहाँ दो अलग अलग वैल्यू डाल दी। अब मैं यहाँ सेलेक्ट करता हूँ पहली लाइन और ये मेरी दूसरी लाइन। देखिए, देख रहे हैं किस तरह का चैम्फर बन रहा है। मैं सपोज यहाँ आया तो देखिए ये एक असिमेट्रिक चैम्फर है, एक्स में कुछ और वैल्यू है, वाई में कुछ और वैल्यू है, इसे असिमेट्रिक चैम्फर कहते हैं। ये मॉडल के हिसाब से, टू डी ड्राइंग के हिसाब से हमें डिफाइन करना पड़ेगा, जैसा चैम्फर हो उसमें वैसा चैम्फर हम यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें ऑफसेट एंड एंगल। अब देखिए ऑफसेट में जो पहली वैल्यू है ना डिस्टेंस टेन एम एम, ये भी एक्स वाई दोनों में वैल्यू कैलकुलेट करेगा। ठीक है, ये एक्स में भी टेन एम एम लेगा, वाई में भी टेन एम एम लेगा। और जो एंगल है कितने डिग्री एंगल पे, 45 पे, 60 पे, कितने डिग्री एंगल पे मुझे डिफाइन करना है वो मैं डिफाइन कर सकता हूँ। ठीक है, तो मैंने लाइन सेलेक्ट कर लिया और ये सेलेक्ट कर लिया, देखिए ऑटोमेटिक इसने 60 डिग्री है, जो 60 डिग्री दिखा ना, 60 डिग्री एंगल पे 10 एम एम इधर और 10 एम एम इधर का चैम्फर लग गया। अगर इसे मैं 45 कर देता हूँ, इसे क्लोज करके मैं इसे 45 कर देता हूँ तो ये इक्वल हो जाएगा। ठीक है, इसे मैं 45 कर देता हूँ, देखिए ये इक्वल हो गया। मैं इसे 70 डिग्री कर देता हूँ, ये ऐसे हो गया। डिपेंड करता है कितने डिग्री का चैम्फर है आपके मॉडल पे, आपके टू डी ड्राइंग के ऊपर डिपेंड करता है ये। ठीक है, और एक ऑप्शन यहाँ पर है देखिए ट्रिम इनपुट कर्व। अगर इसे मैं चेक ऑन कर देता हूँ ना तो जो मेरा ये कर्व है जो मैं डिलीट कर रहा हूँ एक्स में और वाई में जो मेरा डिस्टेंस है वो डिलीट हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं चाहता हूँ नहीं वो कर्व भी रहे और चैम्फर भी रहे, ठीक है, मैं सिमेट्रिक ले लेता हूँ टेन एम एम टेन एम का। ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूँ जो मेरी एक्स वाई की लाइन है ना वो डिलीट ना हो। देखिए मैंने पहली लाइन और दूसरी लाइन सेलेक्ट कर ली, देखिए ये मेरी एक्स वाई की लाइन भी बनी है और ये मेरा चैम्फर भी लग गया है। ठीक है, इस तरह से मैं अगर चाहूँ तो कर सकता हूँ। ओके, ये हो गया। अब इसके बाद आते हैं चैम्फर में, और कुछ भी नहीं है, क्लियर है ये चैम्फर, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट मैं थोड़ा सा इन सबको डिलीट कर देता हूँ।
ठीक है, मैंने चैम्फर सारा डिलीट कर दिया। उसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं फिलेट ऑप्शन पे। फिलेट क्या है, एक शार्प कॉर्नर को रेडियस में बदल देता है। अब ये चैम्फर क्या कर रहा था, शार्प कॉर्नर को, इस कॉर्नर को तो ख़त्म कर दे रहा था, लेकिन एक दूसरा कॉर्नर एक क्रिएट कर दे रहा था, एक यहाँ एक यहाँ, जो भी मेरी वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग है दूसरा कॉर्नर क्रिएट कर दे रहा था। लेकिन अगर मुझे इस, इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच में रेडियस डालना है तो कैसे कर डालेंगे, देखिए पहला ऑप्शन है ट्रिम। ठीक है, अब ट्रिम क्या है, जैसे मैं सपोज यहाँ और इस लाइन और इस लाइन के बीच में रेडियस डालता हूँ ना, तो जो मेरी बाहरी लाइन है, ये वाली लाइन, ये डिलीट हो जाएगी। ठीक है, मैं सपोज वैल्यू डालता हूँ ट्वेंटी एम एम का रेडियस चाहिए मुझे। ठीक है, ट्वेंटी का वैल्यू डाल दिया मैंने इस लाइन को और इस लाइन को मैंने सेलेक्ट कर लिया। ये देखिए ऑटोमेटिक इसने ट्वेंटी का रेडियस बना दिया और ये जो मेरी बाहरी लाइन है ये डिलीट हो गई। पहले ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये बाहरी लाइन डिलीट हो गई। लेकिन मैं चाहता हूँ नहीं, मैंने मुझे ये बाहरी लाइन भी चाहिए और ये रेडियस भी चाहिए, जैसा कि चैम्फर के केस में हुआ था। अब मैं सपोज थर्टी का रेडियस चाहता हूँ, लेकिन मुझे लाइन्स ट्रिम नहीं करनी है, पहला और दूसरा। देखिए देखा, ये लाइन भी मेरी रह गई और मेरा रेडियस भी बन गया। ठीक है, इस तरह से आप लोग ऐसे ऑप्शंस को यूज कर सकते हैं। जैसी डिमांड है ड्राइंग की, मॉडल की, उस हिसाब से आप लोग, या जैसे आप लोग कन्वीनियंट है, सपोज बिगिनर्स है तो आप लोग ये वैल्यू, ये लाइंस भी रखना चाहते हैं और ये भी, ताकि चेक कर लें एक बार। ठीक है, उस तरह से आप लोग कर सकते हैं, जैसी आप लोगों की इच्छा, सब कुछ आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि कैसे आप लोग नर्चर करते हैं इस चीज़ को। ठीक है, जैसा मैं सिखा रहा हूँ अगर हूबहू करेंगे तो ऑब्वियसली सीखेंगे, लेकिन थोड़ा सा अपना दिमाग लगा के करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा सीखेंगे। ठीक है, ये एक फैक्टर है ये। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे। ये हमारा चैम्फर कंप्लीट हो गया, फिलेट कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हम नेक्स्ट ऑप्शन क्विक ट्रिम पे। इसको ऑन करते हैं। देखिए मुझे क्या बोल रहा है, सेलेक्ट कर्व। ठीक है, सेलेक्ट कर्व कहने को कह रहा है, कर्व टू ट्रिम, किस लाइन को मुझे ट्रिम करना है। जिस पे भी मैं क्लिक करूंगा वो ट्रिम हो जाएगा, जिस पे भी क्लिक करूंगा ट्रिम हो जाएगा। जैसे इसे, इसे ये रेडियस बन गया मेरा, तो इस पूरी लाइन को मुझे यहाँ से इस लाइन को ट्रिम करना है, इस पर क्लिक कर दूंगा ये लाइन कट जाएगी, इस पर क्लिक कर दूंगा ये लाइन कट जाएगी। जैसा कि मैं कुछ और चीज़ें दिखाता हूँ, पहले लाइन बना लेता हूँ मैं। ठीक है, ये कुछ लाइंस बना ली मैंने। ठीक है, अब मैं इसे ट्रिम करना चाहता हूँ। देखिए मैं चाहता हूँ कि मुझे ये लाइन चाहिए और ये लाइन और ये लाइन, बाहरी लाइन नहीं चाहिए। तो ट्रिमिंग हमेशा देखिए इंटरसेक्शन होना चाहिए तभी काम करेगा।
ठीक है, जहाँ भी इंटरसेक्शन है उसके बाद से बाद वाली लाइन या उससे पहले वाली लाइन ट्रिम हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि ये पूरी लाइन एक साथ ट्रिम हो जाए, ये और ये दोनों, तो नहीं होगी, अलग अलग होगी। ठीक है, इन दोनों को करने के लिए आपको ये बीच की बाउंड्री हटानी पड़ेगी या अलग अलग ट्रिम करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे ट्रिमिंग, अगर ट्रिमिंग ऑप्शन पर क्लिक करके आप किसी भी लाइन पर ले जाएंगे ना, तो जो भी ट्रिमिंग सेक्शन है, जो लाइन ट्रिम होगी वो ऑटोमेटिक रेड कलर में आ जाएगी। देखिए ये ट्रिम हो सकती है, ये ट्रिम हो सकती है, ये बीच वाली लाइन ट्रिम हो सकती है। तो इस तरह से आप लोगों को पता चल जाएगा कौन सी लाइन ट्रिम हो सकती है। तो एक तो ऑप्शन है कि डायरेक्ट ऐसे क्लिक करते जाएंगे, यहाँ भी क्लिक करते जाएंगे, वो ट्रिम होती जाएगी। अदरवाइज दूसरा क्या ऑप्शन है कि मुझे बहुत सारी ट्रिमिंग करनी है, ठीक है, ये सारे लाइंस मुझे सिर्फ ये दोनों अंदर के रखने हैं और ये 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 चारों मुझे डिलीट करना है। ठीक है, मुझे ये भी लाइन डिलीट करनी है, सब कुछ डिलीट करना है, बस मुझे इतना पोर्शन रखना है। तो सिंपली लेफ्ट क्लिक करके ड्रैग करते जाइए। देखिए पेंसिल का साइन आ रहा है, जहाँ जहाँ ये क्लिक जाएगा वो ट्रिम होते जाएगा। देखिए ये मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, ये सब ये सब जहाँ जहाँ आप लोग ड्रैग करते जाएंगे वो कट होता जाएगा। ठीक है, बस मुझे इतना ही चाहिए था। इस तरह से आप लोग कर सकते हैं, आपका टाइम सेविंग होगा। ठीक है, सिंपल ट्रिमिंग इतना ही है, ट्रिमिंग में कुछ विशेष नहीं है, आप लोग यहाँ से ट्रिमिंग कर सकते हैं। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ। मैं इन सारे डिलीट हुए को वापस लेकर आ जाता हूँ। ठीक है, अब देखिए, अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, एक्सटेंड। हाँ, एक्सटेंड के लिए मुझे थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, मैं पूरा डिलीट कर लेता हूँ। ठीक है, फिर से एक प्लेन ले लेते हैं और मैं कुछ पोर्शन बना लेता हूँ, जैसे ये हो गया, ये हो गया। ठीक है, सपोज मैंने ये तीन एक लाइन बनाई है। ठीक है, अब एक्सटेंड कैसे काम करता है वो मैं दिखाता हूँ। और एक लाइन यहाँ, एक लाइन यहाँ, एक यहाँ, ऐसे मैंने तीन लाइनें बना दी। ठीक है, कुछ हॉरिजॉन्टली कुछ वर्टिकली। अब देखिए मैं एक्सटेंड ऑप्शन पे जाता हूँ। ठीक है, एक्सटेंड ऑप्शन में हमें कर्व सेलेक्ट करना है कि किस कर्व को हम एक्सटेंड करना चाहते हैं। ठीक है, लेकिन एक्सटेंड करने का भी एक तरीका है, उसे एक लिमिट ऑप्शन चाहिए कि मेरा कर्व जो है कहाँ तक एक्सटेंड होगा। ठीक है, उसके लिए हमें एक लाइन बनानी पड़ेगी कि मेरा कर्व यहीं तक एक्सटेंड होना चाहिए। ठीक है, वो एंडलेस नहीं होता ये। ठीक है, कहीं ना कहीं इसे एक एंड पॉइंट चाहिए कि मेरा कर्व यहीं तक एक्सटेंड होगा। तो देखिए जैसे ये मैंने वर्टिकल वॉल खड़ा कर रखा मान कर चलिए, और मैं इस लाइन को एक्सटेंड करना चाहता हूँ, तो जैसे ही इस पर ले जाऊँगा ना, देखिए ऑटोमेटिक दिखा रहा है कि ये कहाँ तक एक्सटेंड हो सकता है, यहाँ तक। अब देखिए मैं इस लाइन पे जा रहा हूँ, रेड कलर आ रहा है, बट इधर नहीं दिखा रहा ये, इधर इस साइड कि इधर कितना एक्सटेंड हो, क्योंकि इधर तो इनफाइनाइट स्पेस है। तो इसीलिए कोई पर्टिकुलर एक बाउंड्री मतलब क्या बोलते हैं उसे, स्टॉपर चाहिए, कोई एक एंड पॉइंट चाहिए कि मेरा जो कर्व है कहाँ तक एक्सटेंड होगा, स्टॉपर चाहिए। मैं सिंपली इस पर क्लिक करता हूँ, मेरा नेक्स्ट लाइन तक वो एक्सटेंड हो गया। अब फिर यहाँ से नेक्स्ट यहाँ तक जा सकता है, देखिए वो शो कर रहा है, ठीक है। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, देखिए यहाँ ये मेरा कर्व जो बीच का नहीं, इधर भी जा सकता है, इधर भी जा सकता है। तो जिधर आप इसके सेंटर से जिधर आप कर्सर ले जाएंगे लाइन पर, उधर वो एक्सटेंड हो जाएगा, इधर ले जाएंगे इधर एक्सटेंड हो जाएगा, ठीक है। सिंपल इसी तरह है। तो इस तरह से आप लोग एक्सटेंड का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जहाँ भी आपको लाइन एक्सटेंड करनी हो वहाँ तक आप लोग कर सकते हैं, बशर्ते मैंने कंडीशन बता दी कि एक स्टॉपर चाहिए उसे, एक लिमिट चाहिए कि इस लिमिट तक ही एक्सटेंड होगी, क्योंकि अब इधर तो कोई लिमिट नहीं है तो इधर तो मेरी लाइन एक्सटेंड ही नहीं होगी। देखिए अब कुछ नहीं शो कर रहा है। तो इस तरह से आप लोगों को ये सब चीज़ें ध्यान रखनी होगी, ठीक है। ये हो गया। अब इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, मेक कॉर्नर, ठीक है। मेक कॉर्नर क्या है मैं आपको सिंपली बता देता हूँ। सपोज ये चार इंटरसेक्शन पॉइंट है, ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूँ ये सब डिलीट हो जाए, मेरा ये और ये दोनों एक तरफ कॉर्नर में आ जाए, ठीक है, यहाँ एक कॉर्नर पॉइंट बन जाए, ठीक है। तो सिंपली क्या करूँगा मैं, इसको ऑन करके देखिए मैं क्या चाहता हूँ, इसको और इसको रखना, इसको और इसको रखना, उन दोनों को सेलेक्ट कर लिया मैंने, बाकी देखिए अपने आप डिलीट हो गया। फिर से मैं दिखा देता हूँ। मैं सपोज चाहता हूँ मैं इसको और इसको रखना चाहता हूँ, ये दोनों डिलीट करना चाहता हूँ, तो सिंपली इसको और इसको सेलेक्ट कीजिए, देखिए वो बाकी ऑल ऑटोमेटिक डिलीट हो गया और यहाँ एक शार्प कॉर्नर बन गया। सिंपल इस तरह से कर सकते हैं, जिस जिस कॉर्नर को भी रखना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कीजिए, बाकी ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। तो देखिए मैं इसको, इसको और इसको रखना चाहता हूँ, देखिए ये एक्स्ट्रा लाइन और एक्स्ट्रा लाइन जो है ऑटोमेटिक डिलीट हो गई। इस तरह से आप लोग इसका यूज़ कर सकते हैं मेक कॉर्नर का, ठीक है। इसको इसको रखना चाहता हूँ वो डिलीट हो गया। इस तरह से इसको इसको रखना चाहता हूँ, बाकी ऊपर का पोर्शन डिलीट हो गया, ठीक है। इसको इसको रखना चाहता हूँ, अब यहाँ डिलीट नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि ऑलरेडी यहाँ एक कॉर्नर बना हुआ है, यहाँ भी एक कॉर्नर बना हुआ है, ठीक है। अगर यहाँ मैं इस इसको इसको रखता भी हूँ तो ये पूरा डिलीट नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी यहाँ एक कॉर्नर बना हुआ है। तो यहाँ पे सिंपली आप लोग ट्रिम का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। अगर ये कॉर्नर पोर्शन चाहिए नहीं चाहिए तो सिंपली कट कर दीजिए, हो गया। तो अलग अलग ऑप्शंस है, कहाँ कहाँ कैसे यूज़ कर रहे हैं आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, आप लोगों के प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये हमारी ऑप्शन हो गई। नेक्स्ट ये जो ऑप्शन है ट्रिम रिशिप कर्व, इसके लिए मुझे थोड़ा सा स्पेशल वो बनाना पड़ेगा स्केचिंग, ठीक है। इसको हम लोग नेक्स्ट किसी वीडियो में सीखेंगे क्योंकि ये नॉर्मली यहाँ से सेलेक्ट नहीं होगा। जिसे मैं सेलेक्ट करता भी हूँ, देखिए नॉर्मली ये चेन सेलेक्ट करना है हमें, वो मुझे बनाना पड़ेगा, ठीक है। वो मैं पहले से बना कर रखूँगा तब मैं आप लोगों को समझा दूँगा, ठीक है। इसको अभी स्किप करते हैं।
नेक्स्ट चलते हैं हम अपने मूव कर्व पे। मूव का मतलब ही समझ में आ रहा है, कर्व को एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन पर मूव करना, ठीक है। मैं सपोज इस कर्व को मूव करना चाहता हूँ, मैंने उस कर्व को सेलेक्ट कर लिया, लेकिन देखिए कुछ दिक्कत आ रही है कि नहीं, देखते हैं। नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए मैं कहाँ मूव करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं स्केचिंग तो एक प्लेन में कर रहा हूँ ना, तो एक प्लेन में ही मैं मूव कर सकता हूँ। अब मैं एक्स वाई में कर रहा हूँ तो एक्स वाई में ही मूव कर सकता हूँ, दूसरे में मूव नहीं कर सकता, ठीक है। तो जैसे ही मैंने सेलेक्ट कर्व किया, यहाँ सेलेक्ट कर्व का ऑप्शन है, एक सर, एक कर्व मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब जो ये एरो दिखा रहा है उस पर लेफ्ट क्लिक करके आप लोग मूव कर सकते हैं। देखिए मेरा पहले यहाँ था, अब यहाँ हो गया, यहाँ डिस्टेंस ही शो कर रहा है। आप लोग चाहें तो यहाँ डिस्टेंस एंटर कर सकते हैं, आप लोग चाहें तो एंगल भी वैल्यू डाल सकते हैं 45 डिग्री के एंगल पे। तो इस तरह से आप लोग मॉडिफाई कर सकते हैं अपने कर्व को। ये रिलेटिव पोजीशन भी बता रहा है कि मैंने पहले कर्व कहाँ था, अभी कहाँ है, उसकी डिस्टेंस कितनी है, एंगल कितना है, कुछ भी आप लोग डिफाइन कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। मूव कर का मूव कर्व में ऑप्शन सेलेक्ट करके। अब यहाँ मोशन में बहुत सारे ऑप्शन है, डिस्टेंस सिर्फ जाना है तो देखिए सिर्फ डिस्टेंस जाना है तो आप किधर भी जा सकते हैं, देखिए। लेकिन यहाँ देखिए सिर्फ ये शो कर रहा है कितना डिस्टेंस है, ठीक है। अगर मैं अप्लाई करता हूँ नहीं जाएगा ये। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि देखिए मैंने सिर्फ एक प्लेन पे स्केचिंग कर रहा हूँ टू डी में। अगर मैं इसको ऊपर ले जाता तो इसका मतलब तो थ्री डी हो जाएगा, लेकिन थ्री डी तो मैं कर नहीं रहा हूँ, मैं तो सिंपल टू डी स्केचिंग कर रहा हूँ। इसीलिए यहाँ डिस्टेंस ऑप्शन ना सेलेक्ट करके डिस्टेंस और एंगल सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक ये प्लेन में ही मूव होगा, इधर प्लस एक्स माइनस एक्स या प्लस वाई माइनस वाई, ठीक है। इस तरह से अगर थ्री डी होता तो थ्री डी में हम अप एंड डाउन मूव कर सकते हैं, ठीक है। एंगल, वैल्यू, डिस्टेंस कुछ भी आप एंटर करके आप लोग इस तरह से मूव कर्व का यूज कर सकते हैं, कहीं भी कर्व को मूव करना हो, ठीक है। मैं अप्लाई कर देता हूँ सिंपली। अब देखिए मेरा कर्व पहले यहाँ था, अब यहाँ मूव हो गया 45 डिग्री एंगल पे, ठीक है। आप लोग इस तरह से कर सकते हैं, मूव कर्व का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है ऑफसेट मूव कर्व का। इसमें क्या होता है ना कि हमारा कर्व ऑफसेट भी होता है और मूव भी होता है। कैसे होता है, देखिए यहाँ सेलेक्ट कर्व लिखा हुआ है, मैं इसे लाइन को सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ मेरा कर्व कितना डिस्टेंस मूव, मैं चाहता हूँ हंड्रेड एम एम मूव हो जाए। देखिए अब देखिए यहाँ एक चीज़ आप लोगों को समझ में आई होगी बात, यहाँ दिखा होगा, अगर मैं ज़ीरो करके फिर से दिखाता हूँ आपको। देखिए ध्यान से यहाँ देखिएगा आप लोग यहाँ पे, ठीक है। मैं एक मिनट मैं काम करता हूँ, मैं इसे डिलीट कर देता हूँ तो अच्छा दिखेगा, ठीक है। और मैं ऑफसेट मूव कर्व को यूज़ करता हूँ। अब एक लोग एक चीज़ ध्यान से देखिएगा आप लोग, मैं सिर्फ इस कर्व को सेलेक्ट कर रहा हूँ, सिर्फ इसको, ठीक है। मैंने इसको इसको सेलेक्ट नहीं किया है, मैं सिर्फ इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ, इसको मूव करना चाहता हूँ। लेकिन अगर मैं सिर्फ मूव कर्व का यूज़ करूँ ठीक है, इसका मूव कर्व का, तो सिर्फ ये कर्व ही मूव होगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस कर्व के रेस्पेक्ट में ये और ये दोनों लाइनें इक्वली मूव करें, ठीक है, इक्वल मूव होना चाहिए। ये नहीं कि सिर्फ मेरा यही लाइन मूव है, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं इक्वली इसको और इसको एक दूसरे के रिलेटिव पोजीशन में मूव करना चाहता हूँ एक साथ। तो उस उस केस में मुझे ऑफसेट मूव कर्व का यूज़ करना पड़ेगा। कैसे? देखिए, मैंने लाइन सेलेक्ट कर लिया है, मैं चाहता हूँ हंड्रेड एम एम मैं इस लाइन को मूव करूँ। हंड्रेड एम एम एंटर करने के बाद एंटर, ये देखिए, देख रहे हैं आप लोग, कुछ दिखा? ये लाइन तो मेरी हंड्रेड एम एम मूव हुई, लेकिन ये जो लाइन थी ना, ये अपने आप को इसने हंड्रेड एम एम एक्सटेंड करके इस लाइन का साथ नहीं छोड़ा है। इस लाइन के साथ ये मूव हो गई, इस ऊपर वाली लाइन भी सेम, इसके साथ ये मूव हो गई, इसके साथ ये वाली लाइन मूव हो गई, इसने इसका साथ नहीं छोड़ा है। और मैं सिंपली अप्लाई कर दूंगा, ठीक है। फिर से मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। मैं suppose minus hundred M M move करना चाहता हूँ, ठीक है, और minus hundred M M move enter करके मैं कर्व को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो देखिए वापस वहीं जा रही है, लेकिन ये दोनों लाइन भी एक साथ जा रही है, ऑफसेट हो रही है एक दूसरे के साथ। अगर मैं देखना चाहता हूँ कि मेरा रिजल्ट कैसा आएगा, मैं अप्लाई करने से पहले देखना चाहता हूँ मेरा रिजल्ट कैसा आएगा, तो यहाँ शो रिजल्ट का ऑप्शन है। देखिए ये अभी अप्लाई नहीं किया है मैंने, ये जस्ट शो रिजल्ट किया है, मेरा रिजल्ट इस तरह से आएगा, इस तरह से मैं देख सकता हूँ, ठीक है। वहाँ से देखने के बाद अंडू कर दूंगा, वापस ऐसा दिखेगा कि मेरी मेरी जो लाइन है, मेरा जो कर्व है वो कहाँ से कहाँ मूव हो रही है, ठीक है। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। तो ऑफसेट मूव कर्व का मतलब यही है कि जो भी रिलेटिव या जो भी टच में लाइंस हैं, सपोज मैं मूव इसको करना चाहता हूँ लेकिन इसके टच में ये लाइन भी है और ये लाइन भी है, तो ये अपने आप को इक्वली एक्सटेंड कर लेंगे उसके अकॉर्डिंग, इस लाइन के अकॉर्डिंग। ये लाइन जितना मूव करेगी ये दोनों लाइन भी उतना ही मूव कर जाएंगे, सिंपली एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। ऑफसेट मूव कर्व का मतलब यही है। और यहाँ से अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। ये देख सकते हैं आप लोग। मैं फिर से एक बार दिखा देता हूँ, इस लाइन को सेलेक्ट करके इसको मैंने सेलेक्ट किया और हंड्रेड एम एम डाल देता हूँ, minus hundred M M, hundred ten M M. देखिए इधर की तरफ जा रहे हैं हम लोग, तो देखिए ये लाइन को मैंने मूव किया, लेकिन ये जो लाइन टच में थी ये लाइन भी अपने आप को इसने एक्सटेंड कर लिया हंड्रेड एंड टेन एम एम, ठीक है। तो ये बेनिफिट है ऑफसेट मूव कर्व का, ये आप लोग यूज़ कर सकते हैं और ओके कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया ऑफसेट कर्व हमारा यहाँ तक कंप्लीट होगा। अब हमने ऊपर की छः सात ऑप्शंस और नीचे के देख लिए एक्सेप्ट दिस वन, इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा।
अब इसमें आते हैं नेक्स्ट ड्रॉप डाउन में कुछ ऑप्शंस और बचे हुए हैं, ठीक है, उसे भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए मूव कर्व तो हमने देख लिया, ऑफसेट मूव कर्व भी देख लिया। अब एक देखते हैं स्केल कर्व का। स्केल कर्व क्या है मैं दिखाता हूँ। मैंने ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया और इस इस लाइन को मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो सिंपली देखिए ये क्या कह रहा है ना कि मुझे अपने ये लाइन है इसको कितना बढ़ाना है, ये मतलब कितना परसेंटेज में यहाँ दिखा रहा है। अगर मैं यहाँ जाकर डिस्टेंस सेलेक्ट कर लूँ, यहाँ simply second option distance select कर लीजिए। अब इस लाइन को कितना बढ़ाना चाहते हैं, 200, 500, 1000 में 500 करना चाहता हूँ। तो ये टोटल लेंथ मेरी 500 की हो गई। ऐसा नहीं है कि जहाँ से पहले लाइन थी वहाँ से 500 नहीं, ये टोटल मेरी 500 mm मूव हो गई, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग मूव कर सकते हैं, किसी भी स्केलिंग कर सकते हैं। सिंपली कहने का मतलब ये है किसी भी लाइन को सेलेक्ट करके या उसे बढ़ाना चाहते हैं घटाना चाहते हैं सिंपली कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर वहाँ से नहीं करने का मन है तो सिंपली एक काम करिए, इस लाइन पे जाके डबल क्लिक कीजिए। जब भी रेड कलर शो करे ना डबल क्लिक कर दीजिए, एक मिनट, डबल क्लिक कर दीजिए, उस पर ऑटोमेटिक डिस्टेंस आ जाएगा, ठीक है। देखिए लिमिट में ऑप्शन है यहाँ डिस्टेंस का, जो भी वैल्यू यहाँ चेंज करेंगे या ओके करेंगे वो वैल्यू यहाँ चेंज हो जाएगी। या फिर आप लोग चाहें तो स्केल कर्व का भी यूज़ कर सकते हैं इसका, ठीक है। नेक्स्ट है रिसाइज कर्व का। नाम से समझ में आ रहा होगा आप लोगों के कर्व को रिसाइज करने के लिए इसको यूज़ करते हैं सिंपली, ठीक है। अब देखिए यहाँ उस तरह का कर्व नहीं है मेरे पास, ठीक है। <clears throat> अब इसके लिए हमें स्पेशल कर्व बनाना पड़ेगा। मैं सपोज दिखाता हूँ आप लोगों को, <clears throat> एक आर्क बना लेते हैं हम लोग, ठीक है। मैंने आर्क बना लिया, अब इसको रिसाइज करके देखते हैं होता है कि नहीं। <clears throat> हम्म, देखिए देखिए ये यही एक चीज़ समझना है आप लोगों को। रिसाइज कर्व में अब यहाँ मैं नहीं यूज़ कर सकता क्योंकि इसके लिए तो ऑलरेडी स्केलिंग कर्व मैंने इससे पहले दिखाया ना। स्केलिंग कर्व मैंने पहले दिखाया कि स्केल कर सकते हैं, स्ट्रेट लाइंस को कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, उसकी लेंथ उसका डायमेंशन चेंज कर सकते हैं स्ट्रेट लाइन के केस में। लेकिन जहाँ कर्व हो, एक आर्क हो, उस केस में हम कैसे यूज़ करेंगे, तो उस केस के लिए रिसाइज कर्व का सिंपली से सेलेक्ट कर लीजिए। और इसमें आप लोग देखिए यहाँ डायमीटर का ऑप्शन आ रहा है, कुछ भी डायमीटर डाल दीजिए, थाउजेंड एम एम डाल दीजिए। देखिए इसने उस चीज़ को स्केल कर दिया, उस चीज़ को रिसाइज कर दिया, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं मैं ज़ीरो डालता हूँ, वापस वहीं चला गया। अब डायमीटर ज़ीरो नहीं हो सकता, मैं वन थाउजेंड फिर से डाल देता हूँ।
देखिए यहाँ से वहाँ वो शिफ्ट कर गया, वो दिखा रहा है, ठीक है। फिर से अगर मैं रिजल्ट देखना चाहता हूँ तो देखिए रिजल्ट मेरा ये है, लेकिन मैं इसे अंडू कर देता हूँ, ठीक है। आप लोगों को क्लियर दिख रहा होगा। यहाँ एक एरो दिया गया है, इससे आप लोग चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, रिसाइज ऑटोमेटिक कर सकते हैं। इस पर बस राइट क्लिक करके क्लिक छोड़ना, सॉरी लेफ्ट क्लिक करके क्लिक छोड़ना नहीं है, ठीक है, क्लिक छोड़ना नहीं है, क्लिक कंटिन्यू प्रेस करे रखना है और अप एंड डाउन करेंगे तो ये ऑटोमेटिक चेंज होता जाएगा, ठीक है, रिसाइज कर्व सेलेक्ट करके। तो सिंपली यही एक चीज़ समझ में आती है कि जब इन स्ट्रेट लाइंस को स्केल करना हो या रिसाइज करना हो तो स्केल कर्व का, और जब भी किसी आर्क को स्केल करना हो तो रिसाइज कर्व का यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। अब आते हैं रिसाइज चैम्फर कर्व। अब यहाँ देखते हैं, देखिए कोई लाइन सेलेक्ट नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि ये एक स्पेशल केस है, ठीक है। अब देखिए यहाँ आर्क भी सेलेक्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, तो इसके लिए मुझे थोड़ा सा एक अलग बनाना पड़ेगा कर्व, ठीक है। ये एक स्पेशल केस है, एक ये हो गया और एक ये हो गया, ठीक है, ट्रिप ट्रिम रेसिप कर्व, इन दोनों के लिए मुझे थोड़ा सा स्पेशल कर्व बनाना पड़ेगा। या फिर मैं यहाँ दिखा देता हूँ आप लोगों को एक बार, एक मिनट देखते हैं हम लोग, ट्राई करते हैं। मैं पहले यहाँ ना चैम्फर बना लेता हूँ पहले, और इसको, ठीक है, ये हो गया। और इसको मैं अगर रिसाइज करना चाहूँ तो नहीं हो रहा है, कोई नहीं, मैं आप लोगों को स्पेशल कर्व बना के दिखाऊंगा तब वहाँ समझ में आएगा आप लोगों को, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इन दोनों ऑप्शंस को मैं एक साथ दिखा दूंगा, ठीक है, ये दोनों ऑप्शंस पेंडिंग रहेंगे। अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग इस पर डिलीट कर्व पे, ठीक है। ये तो सिंपल सा फंडा है, किसी भी लाइन को सेलेक्ट कीजिए वो डिलीट हो जाएगा, अप्लाई। किसी भी लाइन को सेलेक्ट करके आप लोग ओके, यहाँ चैम्फर लगा हुआ है, कोई नहीं, कुछ स्पेशल केसेस हैं जहाँ डिलीट नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ देखिए कई सारी प्रॉपर्टीज ऐड है, ये लाइन भी ऐड है, ये चैम्फर भी ऐड है, इसलिए प्रॉपर्टीज डिलीट नहीं कर पा रहा। सिंपली इसको सेलेक्ट कीजिए और, और अब मैं अप्लाई करता हूँ तो Neubauers can not adapt the close the void, okay okay, कुछ एक मिनट, हाँ मैं कहा था डिलीट कर पे, ठीक है। तो देखिए ये जैसे डिलीट नहीं हो रहा था, कुछ इसमें लगता है प्रॉपर्टीज ऐड थी, ठीक है। अब जैसे सिंपल इसको सेलेक्ट करते हैं और अप्लाई करते हैं, देखिए डिलीट हो गया। इसको क्लिक करते हैं, अप्लाई करते हैं, ये डिलीट हो गया। तो सिंपली कहने का मतलब यही है कि किसी भी कर्व को अगर डिलीट करना चाहते हैं तो आप लोग इस तरह से डिलीट कर सकते हैं, ठीक है, कोई इसमें इशू नहीं है। तो आप लोगों का ये जो पूरा सेक्शन है ना कंप्लीट हो गया है, ये दोनों, ये ऊपर वाले और ये पूरा, इसमें दो पेंडिंग है, इसके लिए मुझे स्पेशल थोड़ा सा डिजाइनिंग कर्व करना पड़ेगा, वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं स्टूडियो स्प्लिन पे, कुछ कुछ चीज़ें मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को।
देखिए कुछ समझ में आ रहा है? देखिए मैं फिर से एक बार बता देता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ। मैं इन सब चीज़ों को पहले डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। फिर से हम एक प्लेन ले लेते हैं। स्टूडियो स्प्लिन क्या है ना, एक कर्व है एक तरह का। जब हम सरफेस डिजाइनिंग करेंगे ना उसमें इसका ज़्यादा यूज होगा, क्योंकि सरफेस थोड़ा सा अलग होता है नॉर्मल स्केचिंग के कंपेयर में, तो उसके रिस्पेक्ट में हम लोग इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। स्टूडियो स्प्लिन का यहाँ सिंपली मैं दिखा देता हूँ कि मुझे एक कर्व बनानी है, तो सिंपली स्पेसिफाई पॉइंट है ना, पहला ऑप्शन देखिए थ्रू पॉइंट है, पहले ऑप्शन में ये सेलेक्ट करना है थ्रू पॉइंट और स्पेसिफाई पॉइंट। पहला पॉइंट मैंने डिफाइन किया, दूसरा देखिए इसने स्ट्रेट लाइन जोड़ दिया, तीसरा कर्व बना लिया इसने, चौथा अगेन एक कर्व, पांचवा अगेन एक कर्व। तो ये अलग अलग तरह की तरीके से कर्व बनाता जाएगा, ठीक है। ये है स्टूडियो स्प्लिन, जैसा आप लोग चाहते हैं वैसा बना देगा। अगर मैं अप्लाई करता हूँ और मैं इसको चाहता हूँ थोड़ा सा चेंज करना, ठीक है, तो देखिए यहाँ जो पॉइंट्स दिख रहे हैं ना, जहाँ जहाँ मैंने क्लिक किया था, अगर इसको चेंज करना है तो इन पॉइंट्स पे जस्ट क्लिक करके एक देखिए बड़ा सा वो गोल आ जाएगा। उस उस बॉल को उस बॉल को लेफ्ट क्लिक करके छोड़ना नहीं है और ड्रैग करना है। देखिए जैसा आप लोग चाहें वैसा बना सकते हैं, किसी भी पॉइंट से। मैं चाहता हूँ इस पॉइंट से, तो इस पर क्लिक कीजिए और ड्रैग कीजिए, ठीक है। आप लोग जैसा चाहें वैसा सरफेस बना सकते हैं। देखिए जैसा चाहें वैसा शेप बना सकते हैं आप लोग। सिंपल यही है स्टूडियो स्प्लिन और इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं किसी भी पॉइंट को आप लोग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जस्ट लेफ्ट क्लिक करके ड्रैग करना है, क्लिक नहीं छोड़ना है, ड्रैग करना है। तो आप लोग इस तरह से स्टूडियो स्प्लिन का यूज़ कर सकते हैं। कहीं लाइन ज्वाइन करना हो अगर कर्व में, कोई पर्टिकुलर कर्व डिफाइंड है उसमें लाइन ज्वाइन करना है टू पॉइंट्स को, स्ट्रेट लाइन को या कहीं भी, तो वहाँ आप लोग यूज़ कर सकते हैं इसका स्टूडियो स्प्लिन का, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम इस पर पॉलीगॉन पे। पॉलीगॉन से तो नाम समझ में आ ही रहा होगा, ये आ, मतलब जैसे कि हेक्सागोनल हो गया, डेकागोनल हो गया, पेंटागोन हो गया, स्क्वायर हो गया, रेक्टेंगल हो गया, किसी भी तरह का पॉलीगॉन बना सकते हैं। उसके लिए पहले ऑप्शन है स्पेसिफाई पॉइंट, मैंने पॉइंट स्पेसिफाई कर दिया। अब देखिए जैसे मैं वहाँ से क्लिक करके बाहर की तरफ माउस ले जाऊँगा ना, वो अपने आप डिफाइन कर रहा है, रोटेशन डिफाइन कर रहा है, नंबर ऑफ साइड्स ऑलरेडी मेरा बना हुआ है, ठीक है। मैं चाहूँ तो साइड्स चेंज भी कर सकता हूँ। अभी सपोज़ यहाँ कितनी साइड्स है, छः साइड्स हैं, मैं चाहता हूँ नहीं मुझे टेन साइड्स चाहिए, यहाँ टेन एंटर करके देखिए टेन आ गया। मैं चाहता हूँ नहीं मुझे थ्री साइड्स चाहिए, तो थ्री एंटर कर दीजिए, ट्रायंगल बन गया। हेक्सागोनल का मतलब ही होता है, सॉरी पॉलीगॉन का मतलब ही होता है कितने भी भुजाएं ले सकते हैं आप, ठीक है। अब दो तो नहीं ले सकते, अब मैं दिखाता हूँ दो लेकर, देखिए दो तो हो ही नहीं सकता ना, क्योंकि दो पॉलीगॉन में नहीं आएगा, मिनिमम थ्री होता है इसमें। थ्री से ऊपर आप लोग चाहे तो कितना भी जा सकते हैं, हंड्रेड भी जा सकते हैं, हंड्रेड। अब देखिए सर्कल की तरफ दिखेगा, लेकिन ये एक्चुअली सर्कल नहीं है, ठीक है, दिखेगा सर्कल की तरफ क्योंकि छोटे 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 हंड्रेड पॉइंट्स हैं, इसलिए वो सर्कल की तरफ दिख रहा है, लेकिन सर्कल नहीं है। मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ पॉइंट्स, फिफ्टी कर देता हूँ, फिर भी थोड़ा सा सर्कल की तरफ दिख रहा है। देखिए मैंने जूम किया ना, देखिए कुछ पॉइंट्स दिख रहे हैं, तो इस थोड़ा कम करके रखेंगे तभी सही दिखेगा। टेन नंबर्स कर देता हूँ, देखिए टेन साइड्स बन गई, आठ नंबर कर दूंगा, सात नंबर कर दूंगा, सेवन साइड्स बन गई। तो इस तरह से आप लोग डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हैं इसका radius select, sorry angle change करना, वो भी कर सकते हैं। अब मैं सपोज़ यहाँ एक पॉइंट डिफाइन करता हूँ और मैं चाहता हूँ मेरा जो ये कर्व रहे, जो मेरा पॉलीगॉन रहे, ये 120 डिग्री पर रहे। देखिए अब 120 डिग्री पे मेरा फिक्स हो गया ये, ठीक है। अब मैं एंगल नहीं चेंज कर सकता क्योंकि मैंने फिक्स कर दिया 120 डिग्री, और मैं बाहर आकर क्लिक कर सकता। हाँ, इसका जो रेडियस है वो मैं बढ़ा सकता हूँ, जितना बड़ा करूँगा उतना बढ़ता जाएगा, जितना छोटा करूँगा कम होता जाएगा रेडियस, ठीक है। तो इस तरह से मैं अपना पॉलीगॉन बना सकता हूँ, ठीक है। अब अब एक चीज़ देखने के लिए है कि 120 डिग्री मेजर कहाँ से कर रहा है, तो सिंपल जिस प्लेन पे मैं वो कर रहा हूँ स्केचिंग, एक्स वाई प्लेन पे कर रहा हूँ ना, तो इस प्लेन के रिस्पेक्ट में 120 डिग्री इसने मेजर किया है, ठीक है। इस प्लेन के रिस्पेक्ट में, क्योंकि मैं स्केचिंग तो इसी प्लेन पर कर रहा हूँ, तो इस प्लेन के रिस्पेक्ट में इसने 120 डिग्री मेजर किया है। और आप लोग चेंज कर सकते हैं यहाँ से। अब सपोज मैं वैल्यू चेंज करना चाहता हूँ किसी एक पर्टिकुलर लेंथ की, उस लेंथ पे क्लिक करना है और लिमिट्स में जाना है, और देखिए यहाँ वैल्यू दे रखी है। मैं सपोज थाउजेंड करना चाहता हूँ। एक्चुअली यहाँ अलाउ नहीं कर रहा है इसलिए ना, क्योंकि देखिए यहाँ कई सारे कॉन्स्टेंट्स बने हुए हैं, ये देखिए ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। पहले इन कॉन्स्टेंट्स को डिलीट करना पड़ेगा, वो भी मैं सिखाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। उसको डिलीट करने के बाद ना मैं चाहूँ तो सिर्फ इसका भी लेंथ या सिर्फ इसका लेंथ, अलग अलग साइड्स का लेंथ चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। मुझे इसकी लेंथ थोड़ी ज़्यादा चाहिए, इसकी कम चाहिए, इसकी भी कम चाहिए, इसकी ज़्यादा चाहिए, तो आप लोग किसी भी अलग अलग लेंथ पे काम कर सकते हैं। बशर्ते मुझे ये एंगल, जो कंस्टेंट्स दिख रहा है, ज्योमेट्रिक कंस्टेंट्स, इसे डिलीट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक तरह से कर्व को बांध कर रखते हैं, मूव नहीं होने देते उसे, ठीक है, चेंजेस नहीं अलाउ करते हैं। तो मैं दिखाऊंगा कैसे इसको हाइड कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। अदरवाइज ये हमारे बेनिफिट के लिए ही है, ऑन रहे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा, हमें पता चलता जाएगा कि मेरी डायमेंशंस कितनी है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग चेंज कर सकते हैं। देखिए जो मेरी जियोमेट्रिक कांस्टेंट है उस पर मैंने क्लिक किया और ये ओपन हो गया। यहाँ कुछ भी वैल्यू चेंज कर लीजिए आप लोग, ये उसके अकॉर्डिंग रिसाइज कर लेगा अपने आप को, ठीक है।
तो ये जियोमेट्रिक कांस्टेंट उतनी भी बुरी नहीं है, बहुत काम की चीज़ें हैं, लेकिन कई बार होता है ना किसी प्रॉपर्टीज़ को चेंज नहीं होने देते है, उसके लिए हमें इन सबको डिलीट करना पड़ता है या हाइड करना पड़ता है। तो वो मैं सिखाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। तो आज इतना ही रखते हैं, जितना मैंने बताया है उतना आप लोग प्रैक्टिस कीजिए और नेक्स्ट क्लास में बाकी सारे ऑप्शन हम लोग ख़त्म कर देंगे, ठीक है। यहाँ आज हमने बहुत कुछ सीखा, तो सबका प्रैक्टिस कीजिए और जो बाकी सारे ऑप्शन बचे हैं ना नेक्स्ट वीडियो में मैं सारे कंप्लीट कर दूंगा। तो जहाँ तक मैंने बताया ना, खूब प्रैक्टिस कीजिए, जमकर स्केचिंग कीजिए। जितना स्केचिंग करेंगे उतना थ्री डी, थ्री डी में ज़्यादा दिक्कत नहीं है, थ्री डी आसान है, बशर्ते कि टू डी आपको अच्छा से आना चाहिए। जितना टू डी अच्छा आएगा थ्री डी आप लोगों के लिए उतना बेटर हो जाएगा, ठीक है। तो प्रैक्टिस कीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।